एक समय की बात है, रंग बिरंगे फूलों और उड़ती हुई तितलियों से भरे एक शांतिपूर्ण घास के मैदान में एक छोटा सा चूहा रहता था जिसका नाम ओलिवर था। ओलिवर कोई साधारण चूहा नहीं था, उसमें एक साहसी आत्मा और बहादुर दिल था। जबकि अधिकांश चूहे अपने बिलों के पास रहकर ही खुश रहते थे, ओलिवर दुनिया को मैदान से परे देखने का सपना देखता था। एक उजले सुबह, ओलिवर ने हवा में तैरती हुई एक दूर की मधुर ध्वनि सुनी। यह एन्केंटेड फॉरेस्ट के दिल में होने वाले ग्रेट फॉरेस्ट फेयर का गीत था, जो केवल साल में एक बार होता था। मेले को देखने के लिए दृढ़ संकल्पित, ओलिवर ने कुछ चीज़ के टुकड़ों से भरा एक छोटा बैग पैक किया और अपनी यात्रा पर निकल पड़ा। जैसे ही ओलिवर जंगल में गहराई में गया, उसे कई चुनौतियों का सामना करना पड़ा। सबसे पहले, उसने एक चौड़ी, बहती हुई नदी के सामने पाया जिसमें कोई पुल नहीं था। जैसे ही वो वापस मुड़ने वाला था, एक दोस्ताना मेढक फिन कूदता हुआ उसके पास आया। हेलो, छोटे चूहे, फिन ने कहा। क्या तुम्हें नदी पार करने में मदद चाहिए? हाँ, कृपया, ओलिवर ने उत्तर दिया। मैं ग्रेट फॉरेस्ट फेयर तक पहुँचने की कोशिश कर रहा हूँ। फिन ने सिर हिलाया और ओलिवर को अपनी पीठ पर सवारी करने की पेशकश की। एक बड़ी छलांग के साथ फिन ने ओलिवर को सुरक्षित रूप से नदी के पार ले जाया। आभारी होकर ओलिवर ने फिन का धन्यवाद किया और अपनी यात्रा जारी रखी। अगले, ओलिवर ने खुद को एक अंधेरे और उलझे हुए झाड़ियों के किनारे पर पाया। कांटे और झाड़ियाँ अभेद्य लग रही थीं। जब वह सोच रहा था कि क्या करे, एक बुद्धिमान बूढ़ी हेजहोग हेजल झाड़ियों से निकलकर आई। खो गए हो? हेजल ने एक समझदार मुस्कान के साथ पूछा। मैं ग्रेट फॉरेस्ट फेयर तक पहुँचने की कोशिश कर रहा हूँ, ओलिवर ने कहा। लेकिन मैं इस झाड़ी से नहीं गुजर सकता। हेजल हँसी और कांटों को सावधानीपूर्वक हटाकर ओलिवर के लिए एक संकीर्ण रास्ता बनाया। बस तारों पर नज़र रखो, हेजल ने सलाह दी। वे तुम्हें सबसे अंधेरे समय में भी मार्गदर्शन करेंगे। ओलिवर ने रास्ते का पालन किया और जल्द ही खुद को टिमटिमाते तारों के छतरी के नीचे पाया। उनकी रोशनी ने उसे एनकेंटेड फॉरेस्ट के दिल में पहुँचा दिया, जहाँ ग्रेट फॉरेस्ट फेयर जोरों पर था। वहाँ रंग बिरंगे तंबू थे, जादुई प्राणी करतब दिखा रहे थे, और संगीत ने हवा को खुशी से भर दिया था। ओलिवर की आँखें आश्चर्य से खुल गईं जब उसने मेले का अन्वेषण किया। उसने परियों को नृत्य करते देखा, बाजीगरों के करतबों पर आश्चर्य किया, और यहाँ तक कि जादुई मिठाइयों का स्वाद भी चखा जो उसकी जीभ पर धूप की तरह पिघल गईं। रात के आगे बढ़ने पर उसने खुद को मेले के केंद्र में पाया, जहाँ एक बड़ा मंच स्थापित था। अचानक संगीत रुक गया और एक लंबी, राजसी उल्लू जिसका नाम ओरला था, जो मेले का संरक्षक था, मंच पर आई।
स्वागत है, जंगल के प्राणियों, ग्रेट फॉरेस्ट फेयर में उसने घोषणा की। आज रात हम एक विशेष अतिथि की बहादुरी और जिज्ञासा का सम्मान करते हैं। ओलिवर चूहे, कृपया आगे आएँ। ओलिवर हक्का बक्का होकर धीरे धीरे मंच की ओर बढ़ा। ऑर्ला ने उसे दयालुता से मुस्कुराते हुए कहा, तुम्हारी साहस और साहसी आत्मा ने तुम्हें यहाँ तक पहुँचाया है, चुनौतियों का सामना करते हुए और नए दोस्तों के साथ। हमारी सराहना के प्रतीक के रूप में हम तुम्हें ये जादुई बलूत का फल देते हैं। ये तुम्हें एक इच्छा पूरी करने की शक्ति देगा। ओलिवर ने चमकते बलूत का फल लिया और एक पल के लिए सोचा। फिर एक स्पष्ट आवाज में उसने कहा, मैं चाहता हूँ कि जंगल के सभी प्राणी हमेशा अपने दिल में साहस और दोस्ती पाएँ, जैसे मैंने अपनी यात्रा में पाया। मेला खुशियों से भर गया और ओलिवर की इच्छा का जादू पूरे जंगल में फैल गया। इसे एक ऐसी जगह बना दिया जहाँ बहादुरी, दयालुता और दोस्ती फलती फूलती थी। उस दिन से ओलिवर चूहा एनकेंटेड फॉरेस्ट में एक किंवदंती बन गया। उसकी कहानी हर ग्रेट फॉरेस्ट फेयर में सुनाई जाती थी। और इस प्रकार रंग बिरंगे फूलों और उड़ती हुई तितलियों से भरे शांतिपूर्ण घास के मैदान में ओलिवर के साहसिक कार्य की स्मृति जीवित रही। जंगल के प्राणियों की पीढ़ियों को उनके सपनों का पीछा करने और एक दूसरे की मदद करने के लिए प्रेरित करते हुए। एक बार की बात है, घुमावदार पहाड़ियों और चमचमाती धाराओं से घिरे एक छोटे से गाँव में क्लारा नाम की एक छोटी लड़की रहती थी। क्लारा को बागवानी का विशेष हुनर था और वह किसी भी पौधे को अपने कोमल स्पर्श और दयालु हृदय से जीवंत बना सकती थी। उसका बगीचा गाँव में सबसे सुंदर था, जिसमें जीवंत फूल, रसीले फल और हरे भरे सब्जियाँ भरी हुई थीं। एक दिन जब क्लारा अपने बगीचे की देखभाल कर रही थी, उसने अपने यार्ड के किनारे एक छोटा, मुरझाया हुआ पौधा देखा। पौधे की नाजुक चांदी की पत्तियाँ और छोटे छोटे तारे के आकार के फूल थे। क्लारा ने इससे पहले ऐसा कुछ नहीं देखा था। उसने सावधानीपूर्वक पौधे को अपने बगीचे में एक धूप वाली जगह पर स्थानांतरित किया और उसे पानी और उपजाऊ मिट्टी दी। क्लारा के आश्चर्य से पौधा तेजी से बढ़ने लगा और कुछ ही दिनों में यह एक सुंदर, चमकदार पेड़ में बदल गया। पेड़ की चांदी की पत्तियाँ धूप में चमकती थीं और इसके तारे के आकार के फूल रात में एक कोमल, सुकून देने वाली रोशनी उत्सर्जित करते थे। क्लारा ने इसे स्टार ट्री नाम दिया। एक शाम जब क्लारा स्टार ट्री की प्रशंसा कर रही थी, उसने एक हल्की, मधुर गुनगुनाहट सुनी। ध्वनि का पीछा करते हुए उसने देखा कि एक छोटी, जादुई प्राणी चमकती शाखाओं में से एक पर बैठी थी। यह एक परी थी जिसके इंद्रधनुषी पंख और उसके सिर पर फूलों का मुकुट था। नमस्ते, क्लारा, परी ने एक मीठी, झनकार वाली आवाज में कहा। मैं लुमिना हूँ, स्टार ट्री की संरक्षक। मेरे घर को बचाने के लिए धन्यवाद। क्लारा आश्चर्य से मुस्कुराई। मुझे नहीं पता था कि यह पेड़ विशेष है। मैं बस खुश हूँ कि यह अब स्वस्थ है। लुमिना ने सिर हिलाया। स्टार ट्री बहुत खास है। इसमें किसी भी पवित्र हृदय वाले व्यक्ति को एक इच्छा पूरी करने की शक्ति है।
आपकी दयालुता के कारण पेड़ ने आपको चुना है। क्लारा हतप्रभ रह गई। एक इच्छा? किसी भी चीज़ के लिए? हाँ, लुमिना ने उत्तर दिया। लेकिन याद रखें, स्टार ट्री द्वारा पूरी की गई इच्छा दिल से आनी चाहिए और सबकी भलाई के लिए होनी चाहिए। क्लारा ने एक पल के लिए सोचा। वो अपने गाँव से प्यार करती थी और चाहती थी कि हर कोई उसके बगीचे में जितना खुश हो उतना ही खुश रहे। अंततः उसने अपनी इच्छा व्यक्त की। मैं चाहता हूँ कि हमारे गाँव में स्टार ट्री का बगीचा उगाए, ताकि हर कोई उनकी सुंदरता और जादू का आनंद ले सके। लुमिना ने गर्मजोशी से मुस्कुराया। तुम्हारी इच्छा पूरी हो गई, क्लारा। आज रात से स्टार ट्री के बीज गाँव में फैल जाएँगे और जहाँ भी उनकी जरूरत होगी वहाँ उगेंगे। उस रात जब क्लारा सो रही थी, लुमिना और स्टार ट्री ने अपना जादू फैलाया। छोटे छोटे बीज हवा में तैरते हुए बगीचों, खेतों और यहाँ तक कि गाँव के चौक में भी जा गिरे। सुबह होते ही गाँव चमकते हुए स्टार ट्री से भर गया, जिनकी चांदी की पत्तियाँ और तारे के आकार के फूल पूरे क्षेत्र को रोशन कर रहे थे। गाँव वाले हैरान और प्रसन्न थे। स्टार ट्री ने सभी के लिए खुशी और सामंजस्य लाया। उनके चमकते फूल रात में रोशनी प्रदान करते थे और उनकी जादुई उपस्थिति ने गाँव को शांति और खुशहाली की भावना से भर दिया। क्लारा का बगीचा मिलन और उत्सव का स्थान बन गया। दूर दूर से लोग सुंदर स्टार ट्री को देखने और क्लारा की इच्छा की कहानी सुनने के लिए आने लगे। गाँव फलने फूलने लगा और क्लारा की प्रकृति के प्रति प्रेम और दयालुता का जश्न मनाया गया। लुमिना अक्सर क्लारा से मिलने आती और दोनों अच्छे दोस्त बन गए। साथ में वे स्टार ट्री की देखभाल करते और उनका जादू फैलाते रहे। क्लारा ने सीखा कि सच्चा जादू दया, उदारता और दूसरों के साथ साझा किए गए प्रेम में निहित है। और इसलिए घुमावदार पहाड़ियों और चमचमाती धाराओं से घिरे छोटे से गाँव में स्टार ट्री एक दयालु हृदय और निस्वार्थ इच्छा की शक्ति के प्रमाण के रूप में खड़े थे। क्लारा की कहानी पीढ़ी दर पीढ़ी सुनाई गई, बच्चों और बड़ों को प्रकृति को संजोने और जहाँ भी जाएँ वहाँ खुशी फैलाने के लिए प्रेरित करती रही। गाँव फलता फूलता रहा और स्टार ट्री चमकते रहे, सभी को ये याद दिलाते रहे कि जीवन की सबसे सुंदर और जादुई चीजें प्रेम और दया के कार्यों से आती हैं। समुद्र तटीय शहर सीव्यू में, जहाँ समुद्र की लहरें किनारे से रहस्यों की फुसफुसाहट करती थीं, ओलिवर नामक एक जिज्ञासु और साहसी लड़का रहता था। ओलिवर को रेतीले समुद्र तटों और चट्टानी खाड़ियों की खोज करने में सबसे अधिक मजा आता था। वह उस दिन का सपना देखता था जब वह कोई छिपा हुआ खजाना खोज सकता था। एक धूप भरी दोपहर, पुराने जहाज के मलबे के पास रेत में खुदाई करते समय ओलिवर ने एक छोटा।
पुराना सा संदूक पाया। उत्साह से उसका दिल धड़कने लगा जब उसने उसे खोलने की कोशिश की, अंदर एक प्राचीन, फटा हुआ नक्शा मिला। नक्शे में सीव्यू के समुद्र तट का चित्रण किया गया था और इसमें एक पगडंडी दिखाई गई थी जो विस्परिंग वुड्स में गहरे एक रहस्यमयी एक्स की ओर ले जाती थी। ओलिवर को पता था कि उसे खजाना खोजना है, इसलिए उसने अपना बैग पकड़ा, उसे आपूर्ति से भरा और अपने साहसिक कार्य पर निकल पड़ा। रास्ते में उसे उसकी सबसे अच्छी दोस्त मिया मिली, जो पहेलियों और रहस्यों से प्यार करने वाली एक समझदार लड़की थी। जब ओलिवर ने उसे नक्शा दिखाया तो मिया की आँखें उत्साह से चमक उठीं। साथ में उन्होंने पगडंडी का अनुसरण करने और छिपे खजाने के रहस्य को उजागर करने का निर्णय लिया। जब वे विस्परिंग वुड्स में प्रवेश कर रहे थे, उन्होंने देखा कि पेड़ प्राचीन कहानियों की फुसफुसाहट कर रहे हैं। पगडंडी संकीर्ण और घुमावदार थी, लेकिन दोस्त दृढ़ निश्चयी थे। नक्शे पर पहला संकेत उन्हें एक ऊँचे ओक के पेड़ तक ले गया जिसमें एक खोखला तना था। अंदर उन्हें लकड़ी में खुदी हुई एक पहेली मिली, जिस कुंजी को तुम भीतर पाओगे, उसे हल करो और शुरुआत करो। मिया ने जल्दी से पहेली को हल कर दिया और उन्होंने पेड़ के अंदर एक छिपे हुए कंपार्टमेंट में एक सुनहरी कुंजी पाई। कुंजी को हाथ में लेकर वे अपनी यात्रा जारी रखे, नक्शे के जटिल चित्रों द्वारा निर्देशित। उनकी अगली मंजिल क्रिस्टल गुफा थी, एक चमचमाती गुफा जो हर रंग के चमकदार क्रिस्टल से भरी हुई थी। नक्शे ने संकेत दिया कि खजाना गुफा के भीतर एक छिपे हुए दरवाजे के पार था। खोज करते समय उन्हें एक क्रिस्टल दीवार पर खुदी हुई एक और पहेली मिली, सच्चाई को देखने के लिए मार्ग को रोशन करो, तभी तुम रास्ता पाओगे। अपने फ्लैशलाइट्स का उपयोग करते हुए ओलिवर और मिया ने क्रिस्टल पर प्रकाश डाला, जिससे एक छिपा हुआ मार्ग दिखाई दिया जो गुफा के भीतर गहराई में ले गया। मार्ग के अंत में उन्हें एक शानदार पत्थर का दरवाजा मिला जिसमें एक कुंजी छेद था जो ठीक उनकी सुनहरी कुंजी के आकार का था। कांपते हाथों से ओलिवर ने कुंजी डाली और उसे घुमाया। दरवाजा चरमराया और खुल गया, जिसमें प्राचीन वस्तुओं, चमचमाते रत्नों और सोने के सिक्कों से भरा हुआ एक संदूक दिखाई दिया। लेकिन असली खजाना एक धूल भरी पुरानी किताब थी जो एक मचान पर रखी थी। मिया ने ध्यान से किताब खोली। यह एक जर्नल थी जिसे कैप्टन सीफोर्ड, एक प्रसिद्ध समुद्री डाकू जिसने कभी सीव्यू के आसपास के समुद्रों में नौकायन किया था, ने लिखा था। जर्नल में उनके साहसिक कार्य और खजाने का विवरण था जिसे उन्होंने इसे गलत हाथों में पड़ने से बचाने के लिए छिपाया था। जैसे जैसे ओलिवर और मिया जर्नल पढ़ते गए, उन्हें एहसास हुआ कि खजाने का असली मूल्य उसमें छिपे ज्ञान और कहानियों में था। जर्नल की अंतिम प्रविष्टि कैप्टन सीफोर्ड का एक दिल से लिखा संदेश था।
जिसमें यह आग्रह किया गया था कि जो कोई भी खजाने को पाए, वो इसका समझदारी से उपयोग करे और इसकी कहानियों को दूसरों के साथ साझा करे। खजाने के साथ ओलिवर और मिया सीव्यू लौट आए। उन्होंने सोने के सिक्कों और रत्नों को दान करने और कैप्टन सीफोर्ड की वस्तुओं और जर्नल को प्रदर्शित करने वाला एक संग्रहालय बनाने का फैसला किया। संग्रहालय एक आश्चर्य और सीखने का स्थान बन गया, जहाँ शहर के लोग सीव्यू का समृद्ध इतिहास और कैप्टन सीफोर्ड के साहसिक कार्यों का अन्वेषण कर सकते थे। ओलिवर और मिया की खोज ने शहर को एकजुट कर दिया, नई पीढ़ियों को अन्वेषण करने, सपने देखने और अपने खुद के खजाने खोजने के लिए प्रेरित किया। ओलिवर और छिपे खजाने की कहानी एक प्रिय कथा बन गई, जो सभी को याद दिलाती थी कि सबसे बड़े खजाने वे साहसिक कार्य हैं जिन्हें हम साझा करते हैं और ज्ञान जो हम आगे बढ़ाते हैं। उस दिन से ओलिवर और मिया नए साहसिक कार्यों की खोज और खोज में लगे रहे, ये जानते हुए कि असली खजाना स्वयं यात्रा और रास्ते में बनाए गए दोस्त थे। एक सुंदर गाँव में, जो चारों ओर की पहाड़ियों के बीच बसा हुआ था, दो भाई बहन रहते थे, लीना और टॉम। वे अपने दोपहर के समय को घास पर लेटे हुए, बादलों को देखते हुए और आकाश में एक शानदार महल में रहने के सपने देखते हुए बिताना पसंद करते थे। यह महल सुनहरे हॉल, सुंदर बागों और अनंत कमरों से भरा हुआ था। वे खुद को शाही परिवार के सदस्य के रूप में कल्पना करते थे, जो विलासिता और मजे की जिंदगी जीते थे। एक दिन, जब वे अपने सपनों में खोए हुए थे, उनकी समझदार दादी, नाना, उनके पास आकर बैठी। तुम दोनों आज क्या सपने देख रहे हो? उन्होंने एक कोमल मुस्कान के साथ पूछा। हम अपने आकाश के महल के बारे में सोच रहे हैं, नाना, लीना ने उत्तर दिया। जब हम वहाँ रहेंगे तो यह अद्भुत होगा, टॉम ने जोड़ा। नाना ने धैर्यपूर्वक सुना और फिर पूछा, और तुम इस सपने को सच करने की योजना कैसे बना रहे हो? लीना और टॉम ने एक दूसरे की ओर देखा, उलझन में। उन्होंने इस बारे में सोचा ही नहीं था। हम बस मानते हैं कि यह हो जाएगा, लीना ने आत्मविश्वास से कहा। नाना ने हल्के से हँसते हुए कहा, अपने सपनों पर विश्वास करना अद्भुत है, लेकिन सपनों को हकीकत में बदलने के लिए प्रयास की आवश्यकता होती है। मुझे तुम्हें एक कहानी सुनाने दो। उन्होंने शुरू किया, एक बार सैम नाम का एक किसान था जो एक भरपूर फसल का सपना देखता था। वो एक पेड़ के नीचे बैठकर सुनहरे, पके फसलों से भरे खेतों की कल्पना करता था। लेकिन सैम आलसी था और उसने कभी भी कोई बीज नहीं बोए। जब फसल का समय आया, उसके खेत खाली थे और उसके सपनों के लिए उसके पास कुछ भी नहीं था। लीना और टॉम ध्यान से सुन रहे थे। सैम का क्या हुआ? टॉम ने पूछा। सैम को एहसास हुआ कि केवल सपने ही काफी नहीं थे, नाना ने उत्तर दिया।
उसे अपनी सपनों को सच करने के लिए कड़ी मेहनत और बीज बोने की ज़रूरत थी। अगले मौसम में उसने ज़मीन को जोता, बीज बोए और अपनी फ़सलों की देखभाल की। जब फ़सल का समय फिर से आया, उसके खेत उन सुनहरे फ़सलों से भरे थे जिनके बारे में वो हमेशा सपना देखता था। लीना और टॉम ने इस कहानी पर विचार किया। उन्होंने महसूस किया कि अपने महल के बारे में सपने देखना मज़ेदार था। लेकिन अपने लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए कड़ी मेहनत की आवश्यकता थी। उस दिन से लीना और टॉम ने अपने सपनों को हकीकत में बदलने का प्रयास करने का निर्णय लिया। उन्होंने अपने माता पिता की चोरों में मदद की, मेहनत से पढ़ाई की और यहाँ तक कि पैसे कमाने के लिए छोटे मोटे प्रोजेक्ट भी शुरू किए। लीना ने अपने हस्तनिर्मित कृतियों को बेचना शुरू किया, जबकि टॉम ने पड़ोसियों के लिए लॉन काटने और छोटे मोटे काम करने का प्रस्ताव रखा। उनकी मेहनत अनदेखी नहीं हुई। गाँव वाले उनकी लगन की प्रशंसा करते थे और अक्सर उनके प्रयासों का समर्थन करते थे। समय के साथ, लीना और टॉम ने अपने पिछवाड़े में एक छोटा सा खेलघर बनाने के लिए पर्याप्त पैसे जमा किए। यह आकाश का महल नहीं था, लेकिन यह उनकी अपनी मेहनत से बनाया गया खास स्थान था। एक शाम, जब वे अपने खेलघर में बैठे थे, लीना ने कहा, हमारा महल आकाश में नहीं हो सकता, लेकिन हमने इसे साथ में बनाया है, और यह उतना ही जादुई लगता है। टॉम ने सहमति में सिर हिलाया। नाना सही थी। सपने अद्भुत होते हैं, लेकिन उन्हें वास्तविकता में बदलने के लिए कड़ी मेहनत की आवश्यकता होती है। उनकी दादी खिड़की से उन्हें देख रही थी, गर्व से मुस्कुराई। उन्हें पता था कि उन्होंने मेहनत और दृढ़ता के मूल्य के बारे में एक महत्वपूर्ण सबक सीख लिया था। कहानी की नैतिकता, सपने महत्वपूर्ण और अद्भुत होते हैं, लेकिन वे केवल कड़ी मेहनत, समर्पण और प्रयास से ही सच होते हैं।
एक लड़के को बाहर खेलने की आदत थी और वह खाने से पहले कभी हाथ नहीं धोता था। एक दिन उसने गंदे हाथों से खाना खाया और बीमार पड़ गया। डॉक्टर ने उसे बताया कि मिट्टी से आने वाले कीटाणुओं ने उसे बीमार कर दिया। लड़के ने अपनी गलती से सीख ली और नियमित रूप से हाथ धोने लगा, जिससे वह स्वस्थ रहने लगा। नैतिक, अच्छे स्वास्थ्य के लिए स्वच्छता बहुत महत्वपूर्ण है। जैसे साधारण आदतें, जैसे हाथ धोना, बीमारियों को रोक सकती हैं।
एक समय की बात है, एक हरे भरे जंगल में पिप नाम का एक छोटा तोता रहता था। पिप छोटा था, लेकिन उसके दिल में साहस और दया भरी थी। उसे पेड़ों के बीच उड़ना, गीत गाना और अपने जानवर दोस्तों की मदद करना बहुत पसंद था, जब भी उन्हें ज़रूरत होती थी। एक गर्मी के दिन जंगल में भयानक आग लग गई। आग तेज़ी से फैलने लगी और हवा में घना धुआँ भर गया। सभी जानवर डर गए और आग से बचने के लिए नदी की ओर भागने लगे।
लेकिन पिप उड़कर भागने की बजाय एक विचार आया। वो नदी की ओर उड़ गई, अपने छोटे पंखों को पानी में डुबाया और आग की ओर वापस उड़ गई। उसने अपने पंख हिलाए, जिससे कुछ बूंदें आग पर गिरीं। दूसरे जानवर दूर से ये देख रहे थे, चिंतित और हैरान थे। तुम क्या कर रही हो, पिप? एक हाथी ने पूछा। तुम इतनी छोटी हो कि इस बड़ी आग को बुझा नहीं पाओगी। तुम्हें अपनी जान बचानी चाहिए। लेकिन पिप ने उत्तर दिया, मैं अपनी पूरी कोशिश कर रही हूँ। भले ही मेरे पंख छोटे हैं, मुझे कोशिश करनी चाहिए। पिप नदी से आग तक बार बार उड़ती रही, अपने छोटे छोटे पंखों से पानी की बूंदें गिराती रही। आग कम होती नहीं दिख रही थी, लेकिन पिप ने हार नहीं मानी। ऊपर आकाश में देवता पिप के प्रयासों को देख रहे थे। उनमें से एक छोटे तोते के साहस और दृढ़ संकल्प से प्रभावित होकर मदद करने का निर्णय लिया। उसने खुद को एक शक्तिशाली गरुड़ में बदल लिया और पिप के पास आकर उतरा। मैंने तुम्हारा साहस देखा है, छोटे तोते, गरुड़ ने कहा। आओ, मैं तुम्हारी मदद करता हूँ। अपनी विशाल पंखों की एक फड़फड़ाहट से गरुड़ ने एक शक्तिशाली हवा पैदा की जिसने आग को पीछे की ओर धकेल दिया। वो नदी के ऊपर उड़ गया, अपने विशाल पंखों में पानी भरा और उसे आग पर डाल दिया। दूसरे जानवरों ने ये देखकर प्रेरित महसूस किया। उन्होंने भी मदद करना शुरू कर दिया। हाथियों ने अपनी सूंड में पानी भरा और आग पर छिड़कने लगे। बंदरों ने पत्तों में पानी भरा और यहाँ तक कि सबसे छोटे कीड़े भी मदद में जुट गए। सभी के प्रयासों से अंततः आग बुझ गई और जंगल बच गया। जंगल के जानवरों ने खुशी मनाई और पिप के चारों ओर जमा हो गए। तुमने कर दिखाया, पिप। वे बोले, तुम्हारे साहस और दृढ़ संकल्प ने हम सभी को एक साथ काम करने के लिए प्रेरित किया। पिप मुस्कुराई और कहा, छोटे से छोटे कार्य भी बड़ा फर्क ला सकते हैं। कभी कभी दूसरों को मदद के लिए प्रेरित करने के लिए सिर्फ एक छोटा कदम ही काफी होता है। उस दिन के बाद से पिप जंगल में सबसे साहसी छोटे तोते के रूप में जानी जाने लगी। एक यादगार उदाहरण की साहस हर आकार में आता है और एक छोटा सा काम भी बड़े बदलाव की चिंगारी बन सकता है। कहानी की सीख, साहस और दृढ़ संकल्प। चाहे वो कितना भी छोटा क्यों ना हो, दूसरों को कार्य करने के लिए प्रेरित कर सकता है। जब आप अपनी पूरी कोशिश करते हैं और महान विपत्तियों के खिलाफ साहस दिखाते हैं, तो आप बड़ा फर्क ला सकते हैं।
एक समय की बात है, एक छोटे से गांव में जंगल के पास रवि और मोहन नाम के दो भाई रहते थे। बड़ा भाई रवि स्वार्थी और लालची था, वह हमेशा सिर्फ अपने बारे में सोचता था। छोटा भाई मोहन दयालु और उदार था, हमेशा दूसरों की मदद के लिए तैयार रहता और जो उसके पास होता उसे बांटता था।
एक दिन, जब वे जंगल में लकड़ियाँ इकट्ठा करने गए, तो उन्होंने सोचा कि वे अलग-अलग रास्तों से ज्यादा लकड़ी इकट्ठा कर सकते हैं। रवि गहरे जंगल में चला गया, जहां उसे एक बड़ा पेड़ मिला जो चमकदार सुइयों से ढका हुआ था। उसने सोचा, यह पेड़ तो खास लग रहा है। मैं इन चमकदार सुइयों को बेचकर बहुत सारे पैसे कमा सकता हूँ। रवि ने उन सुइयों को जोर से पकड़ लिया, डालियां तोड़ते हुए और पेड़ को नुकसान पहुंचाते हुए। अचानक पेड़ हिलने लगा और उसके तने से एक गहरी आवाज आई, तुम मुझे इस तरह क्यों नुकसान पहुंचा रहे हो, लालची लड़के? तुम बिना पूछे ले रहे हो और तुम्हें जंगल का कोई सम्मान नहीं है। रवि डर गया, लेकिन उसने जिद्दी होकर सुइयों को खींचना जारी रखा। पेड़ को गुस्सा आ गया और उसने उसे सबक सिखाने का फैसला किया। पेड़ जोर-जोर से हिला और सारी चमकदार सुइयां तेज, कांटेदार रूप में बदल गईं, जो रवि के हाथों और कपड़ों में चुभ गईं। रवि दर्द में चिल्लाया, उसके हाथों में तेज जलन हो रही थी और उसने कांटों को हटाने की बहुत कोशिश की, लेकिन वे नहीं निकले। दर्द और घबराहट में रवि अपने भाई मोहन के पास भागा। रवि की हालत देखकर मोहन तुरंत उसकी मदद के लिए दौड़ा। हालांकि रवि ने हमेशा उसके साथ स्वार्थी और बुरा बर्ताव किया था, फिर भी मोहन ने बिना किसी शिकायत के धीरे-धीरे एक-एक करके कांटों को निकालना शुरू कर दिया। ऐसा करते हुए उसने पेड़ से माफी मांगते हुए दयालु शब्द कहे और अपने भाई के बर्ताव के लिए क्षमा मांगी। पेड़ मोहन की दयालुता और कोमल स्वभाव को देखकर उसे इनाम देने का निर्णय लिया। पेड़ ने फिर से कहा, दयालु लड़के, तुमने अपने स्वार्थी भाई के लिए भी प्यार और देखभाल दिखाई है। मैं तुम्हारे अच्छे दिल के लिए तुम्हें एक वरदान दूंगा। मोहन ने थोड़ा सोचा और कहा, कृपया महान पेड़, मेरे भाई को क्षमा करें और हमें दया और बांटने का मूल्य सिखाए। पेड़ मोहन की विनम्र इच्छा से प्रसन्न हुआ। उसने न केवल रवि के हाथों से सारे कांटे हटा दिए, बल्कि उन्हें सोने के सेब और रत्नों से भी नवाजा। रवि अपने भाई की दया और पेड़ की उदारता देखकर चकित रह गया। उसे एहसास हुआ कि वह लालची और स्वार्थी बनकर कितनी बड़ी गलती कर रहा था। उस दिन से रवि ने अपने स्वभाव को बदल लिया। उसने दयालु होना, जो उसके पास था उसे बांटना और अपने चारों ओर की दुनिया का सम्मान करना सीख लिया। दोनों भाई खुशी-खुशी रहने लगे और हमेशा नीडल ट्री के दिए गए सबक को याद रखते। कहानी की सीख: दयालुता और उदारता से अच्छे परिणाम मिलते हैं, जबकि लालच और स्वार्थ परेशानी की ओर ले जाते हैं।
हमेशा दूसरों और अपने चारों ओर की दुनिया के प्रति सम्मान और देखभाल से पेश आना चाहिए। बहुत समय पहले फारस के एक छोटे से गांव में अली बाबा नाम का एक गरीब लकड़हारा रहता था। एक दिन जब वह जंगल में लकड़ियां काट रहा था, उसने देखा कि चालीस चोरों का एक दल एक छिपी हुई गुफा की ओर जा रहा है। अली बाबा ने दूर से देखा कि चोरों का सरदार एक बड़े पत्थर के सामने खड़ा होकर बोला, खुल जा सिमसिम, और वह पत्थर हट गया, जिससे एक गुफा का रास्ता खुल गया। गुफा के अंदर सोना, हीरे जवाहरात और अन्य कीमती सामान भरा हुआ था, जो चोरों ने लूटा था। चोरों के जाने के बाद अली बाबा ने भी वही जादुई शब्द कहे, खुल जा सिमसिम, और गुफा का दरवाजा खुल गया। अली बाबा अंदर गया और वहां के खजाने को देखकर दंग रह गया। उसने कुछ सोने के सिक्के लिए और अपने घर लौट आया। लेकिन उसका लालची भाई कासिम इस रहस्य को जान गया और अली बाबा की सलाह को न मानते हुए जल्दबाजी में गुफा पहुंच गया। उसने ज्यादा से ज्यादा खजाना लेने की कोशिश की, लेकिन उत्साह में वह गुफा का दरवाजा खोलने वाले जादुई शब्द भूल गया और अंदर फंस गया। जब चोर लौटे तो उन्होंने कासिम को वहां देख लिया और उसे सजा दी। अली बाबा अपने भाई के दुर्भाग्य से दुखी हुआ, लेकिन उसने इस रहस्य को संभाल कर रखा और खजाने का इस्तेमाल समझदारी से करते हुए जरूरतमंदों की मदद की। वह सादगी भरा जीवन जीता रहा और चोरों को इस रहस्य का कभी पता नहीं चला। कहानी की शिक्षा, लालच इंसान को बर्बाद कर सकता है। अली बाबा की कहानी हमें सिखाती है कि संपत्ति का उपयोग बुद्धिमानी से करना चाहिए और अत्यधिक लालच खतरनाक हो सकता है।
बहुत समय पहले एक सुंदर जंगल में दो पेड़ एक दूसरे के पास खड़े थे, एक ऊंचा, गर्वित बलूत का पेड़ और एक विनम्र, छोटा सुई वाला पेड़। बलूत के पेड़ की शाखाएं मजबूत और चौड़ी थीं और उसकी पत्तियां घनी और मजबूत थीं, जबकि सुई वाले पेड़ की पतली, हरी सुइयां थीं, जो उतनी शानदार नहीं लगती थीं। बलूत का पेड़ अक्सर सुई वाले पेड़ का मजाक उड़ाता था। देखो तुम्हारी पतली, नुकीली सुइयों को। तुम कभी मेरे जैसे भव्य नहीं हो सकते, मेरी बड़ी, खूबसूरत पत्तियों के साथ, बलूत का पेड़ शेखी बघारता। सुई वाला पेड़ चुप रहा, उदास तो हुआ लेकिन कुछ नहीं कहा। उसे पता था कि वो बलूत के पेड़ जितना भव्य नहीं है, लेकिन उसे अपनी मुलायम सुइयों पर गर्व था जो जंगल के जीवों को गर्मी दे सकती थीं।
एक दिन जंगल में एक भयंकर तूफान आया। हवा गरजने लगी और मूसलधार बारिश होने लगी। शक्तिशाली बलूत का पेड़ ऊंचा और गर्व से खड़ा था, ये सोचकर कि वह आसानी से तूफान का सामना कर लेगा। लेकिन जैसे जैसे हवा तेज होती गई, उसकी बड़ी पत्तियां और मोटी शाखाएं तूफान की ताकत को सहन नहीं कर सकीं। अचानक एक जोरदार आवाज के साथ बलूत के पेड़ की एक शाखा टूटकर जमीन पर गिर पड़ी। हवा बलूत के पेड़ की चौड़ी पत्तियों के लिए बहुत अधिक थी। इस बीच सुई वाला पेड़ धीरे धीरे हवा के साथ झूमता रहा। उसकी पतली सुइयां हवा को बिना किसी रुकावट के गुजरने देती थीं और उसकी एक भी शाखा नहीं टूटी। जब तूफान समाप्त हुआ तो बलूत का पेड़ टूटे हुए शाखाओं और बिखरी हुई पत्तियों के साथ थका हुआ खड़ा था, जबकि सुई वाला पेड़ सीधा और सुरक्षित खड़ा था। बलूत का पेड़ शर्मिंदा महसूस करते हुए सुई वाले पेड़ से कहने लगा, मैंने तुम्हारा मजाक उड़ाकर गलती की। तुम्हारी सुइयां भले ही मेरी पत्तियों की तरह बड़ी और भव्य नहीं है, लेकिन उन्होंने तुम्हें तूफान से बचा लिया। मैंने सीखा कि असली ताकत आकार या दिखावे में नहीं होती। सुई वाला पेड़ धीरे से मुस्कुराया और बोला, हम सभी में अपनी अपनी ताकतें होती हैं। महत्व इस बात का है कि हम उनका कैसे उपयोग करते हैं। उस दिन के बाद बलूत का पेड़ कभी सुई वाले पेड़ का मजाक नहीं उड़ाया और वे दोनों शांति से रहने लगे, ये समझते हुए कि जंगल के हर पेड़ की अपनी अलग अहमियत होती है। कहानी की शिक्षा, असली ताकत हमेशा दिखावे या आकार में नहीं होती। यह इस बात पर निर्भर करती है कि हम चुनौतियों का सामना कैसे करते हैं। हर किसी में अपनी अलग शक्ति होती है और हमें कभी किसी को उसके बाहरी रूप के आधार पर नहीं आंकना चाहिए। एक समय की बात है, एक गरीब किसान अपनी पत्नी के साथ रहता था। उनके पास एक छोटा सा खेत था, लेकिन वह मुश्किल से उनके खाने के लिए पर्याप्त था। एक सुबह किसान को मुर्गी के दड़बे में कुछ अजीब मिला, एक सुनहरा अंडा जो उसकी एक मुर्गी ने दिया था। पहले तो उसे यकीन नहीं हुआ, लेकिन जब उसने अंडे की जांच करवाई तो पता चला कि वो शुद्ध सोने का है। दिन पर दिन वही मुर्गी एक सुनहरा अंडा देती रही और जल्द ही किसान और उसकी पत्नी बहुत अमीर हो गए। लेकिन किसान लालची हो गया। उसने सोचा, अगर मुर्गी सुनहरे अंडे दे सकती है तो उसके अंदर बहुत सारा सोना होना चाहिए। धैर्य से हर दिन एक एक अंडा लेने के बजाय उसने सोचा कि मुर्गी को मारकर सारा सोना एक साथ निकाल लेगा। जब उसने मुर्गी को काटा तो पाया कि उसके अंदर कोई सोना नहीं था। जादू चला गया और किसान के पास कुछ भी नहीं बचा। नैतिक शिक्षा, लालच के कारण आपके पास जो है वह भी खो सकता है। जो मिलता है उसे धैर्य और कृतज्ञता के साथ अपनाना ज्यादा लाभकारी होता है।
एक समय की बात है, एक दयालु और प्यारी लड़की थी जिसका नाम सिंड्रेला था। वह अपनी क्रूर सौतेली माँ और दो निर्दयी सौतेली बहनों के साथ रहती थी। वे उसके साथ बुरा व्यवहार करती थीं, उसे सारे काम करवाती थीं और कभी उसे पार्टियां मजे करने नहीं देती थीं। एक दिन राजा ने एक शाही बॉल की घोषणा की और हर किसी को आमंत्रित किया। सौतेली बहनें गईं, लेकिन सिंड्रेला को पीछे छोड़ दिया गया। वह दुखी थी। अचानक उसकी परी गॉडमदर आई और जादू से सिंड्रेला को एक सुंदर गाउन, कांच की चप्पलें और एक रथ दिया, लेकिन चेतावनी दी कि जादू आधी रात को समाप्त हो जाएगा। बॉल में सिंड्रेला ने सबको मंत्रमुग्ध कर दिया, खासकर राजकुमार को। लेकिन आधी रात को उसे जाना पड़ा और गलती से अपनी एक कांच की चप्पल छोड़ दी। राजकुमार ने पूरे राज्य में उस लड़की की तलाश की जिसके पैर में वह चप्पल फिट हो। जब उसे सिंड्रेला मिली तो उन्होंने शादी कर ली और खुशहाल जीवन बिताने लगे। कहानी की शिक्षा, दया और अच्छाई का हमेशा इनाम मिलता है। चाहे परिस्थितियां कितनी भी कठिन क्यों न हो, दयालु और धैर्यवान रहने से अंत में खुशियां मिलती हैं।